नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम चर्चा करेंगे भारत का जो सफ़र है 5G तक का, उसके बारे में। 1G की शुरुआत यानी भारत में टेलीकम्युनिकेशन की जो शुरुआत कब से हुई थी और अब यहाँ पर 2022 के अंदर भारत कुछ शहरों के अंदर 5G की सर्विस जो है वो लागू करने जा रहा है या फिर 5G service देने जा रहा है। इसके फ़ायदे क्या-क्या होंगे, 5G से क्या-क्या फ़ायदे होंगे, 5G को लागू करने के लिए क्या-क्या प्रॉब्लम आएंगी, हम उनके बारे में डिस्कस करेंगे और उन प्रॉब्लम्स को कैसे दूर किया जा सकता है, तो हम उन सब बातों के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, हाल ही में डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन ने यह घोषणा की कि भारत के कुछ महानगरों में 2022 में 5G की सेवाएं जो है वो शुरू कर दी जाएंगी। जैसा कि भारत ने 2018 में बाकी के बाकी जो देश थे उन्होंने ये कहा था कि वो 5G services लेके आ रहे हैं, तो 2018 में भारत ने भी कहा था कि वो जितना जल्दी हो सकता है उतना ही जल्दी भारत के अंदर भी 5G services को स्टार्ट करेगा, जिसका यूज़ हम तेज़ी से नेटवर्क का यूज़ कर पाएंगे, उसकी पावर का हम यूज़ कर पाएंगे। तो 5G services जैसे कहूँ कि इवोल्यूशन जो टेली जो टेलीकॉम में हुआ है भारत में 1851, 1851 में जो फर्स्ट इलेक्ट्रिक टेलीग्राफ लाइन जो स्टार्ट की गई थी कलकत्ता और डायमंड हार्बर के बीच में यहाँ पर स्टार्ट की गई थी। 1882 के अंदर first formal telephone service start की गई थी जिसके 93 सब्सक्राइबर थे। 1885 में डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकॉम एस्टेबलाइज किया गया था। फिर 1986 आते आते MTNL, VSNL इनका इनको स्थापित किया गया था। तो यहाँ पर आप देखें 1995 के अंदर 1995 के अंदर first call made from mobile phone internet introduce ये जब किया गया था। 1997 या 1980s के दशक में जो था वन जी आ गया था। 1990s के दशक में यानी 1990 के दशक में टू जी सर्विसेज जो है वो ला, मतलब हमारे देश में इंट्रोड्यूस हो गई थी। 1997 के अंदर ट्राई की स्थापना हुई थी, telecom regulatory authority of India, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। 2011 में मोबाइल पोर्टेबिलिटी यानी मोबाइल नंबर पोर्टेबिलिटी की स्टार्ट किया गया था। 2013 के अंदर 100% एफडीआई इन्वेस्टमेंट हमने कहें कि भारत जितने भी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट इस टेलीकॉम के, के क्षेत्र में आप मतलब कि 100% आप इन्वेस्टमेंट कर लीजिए। यहाँ पर 2015 में भारत सेकंड लार्जेस्ट कंट्री है पूरे वर्ल्ड में जिसके 1 बिलियन से भी ज़्यादा, जो 1 बिलियन टेलीकॉम मतलब 2015 में पहुंच गया था, 1 बिलियन टेलीफोन सब्सक्राइबर यहाँ पर पहुंच गए थे भारत के अंदर। क्लियर? तो ये एक छोटा सा एक हिस्ट्री, एक ब्रीफ आइडिया आप लोगों को मिल जाएगा। अच्छा, बात कर लेते हैं कि इससे क्या-क्या फायदे होंगे। यहाँ पर 5G जो है वो पांचवी पीढ़ी की मोबाइल नेटवर्क है। जैसे कि आपको पता है 1G यानी first generation, second generation, third generation, fourth generation के बाद अब एक नया एक तरीके का स्टैंडर्ड आ रहा है, उसका नाम है 5G।
इस के आने से कुछ नई चीज़ों को हमारे सामने इंट्रोड्यूस किया जाएगा। ये बहुत सारी चीज़ों को एक साथ वर्चुअली कनेक्ट करने वाला है, मशीनों से लेकर वस्तुएं, उपकरणें, सभी लोगों को सभी आपस में वर्चुअली कनेक्ट कर देगा। ये 5G में तीन बैंड होने वाले हैं और जो इसका सबसे हाई बैंड है, सबसे बड़ा band, low band, mid band और हाई बैंड। हाई बैंड की जो स्पीड बताई जा रही है वो 20 Gbps यानी 20 गीगाबाइट प्रति सेकंड की बताई जा रही है, जबकि 4G के अंदर जो 1 Gbps था यानी 4G के मुकाबले ये 20 गुना ज़्यादा जो है वो एफिशिएंट या फिर तेज स्पीड से काम करने वाला है। थोड़ा सा हम हिस्ट्री के बारे में बात कर लेते हैं, अभी हमने देखा ही है तो थोड़ा बहुत मैं आप लोगों को वन जी की शुरुआत कैसे हुई, टू जी की, थ्री जी की, फोर जी की, इनको और देख लेते हैं। देखिए वन जी जो है वो नाइनटीन एट्टी के दशक में, नाइनटीन एट्टी के दशक में स्टार्ट हो गया था, यानी यहाँ पर आप देखें तो आपको शायद ये ना दिखे क्योंकि बहुत ज़्यादा छोटा है। नाइनटीन नाइन्टी सेवन के अंदर जो था वॉइस, एक तरीके का वॉइस ही हम कर सकते थे, वॉइस कॉल ही हम कर सकते थे रेडियो सिग्नल के थ्रू, एनालॉग रेडियो सिग्नल के थ्रू ये काम करता था, वॉइस कॉल का समर्थन करता था। लेकिन टू जी नाइनटीन नाइन्टी के दशक में टू जी की इंट्रोड्यूस कर दिया गया था, जिसमें इंटरनेट की यहाँ पर जो स्पीड है, देखिए sixty four, sixty four K B P S की बैंडविड्थ के साथ इसे वॉइस और डेटा ट्रांसफर के दौरान मतलब इसको सपोर्ट करता था ये टू जी। दो हज़ार के दशक में, दो हज़ार के दशक में थ्री जी आया, जिसकी स्पीड वन एम बी पी एस से लेकर टू एम बी पी एस के साथ इसको लॉन्च किया गया था। और इसके साथ हम video conferencing, video call, digital voice, इन सब चीज़ों को अच्छे से यूज़ कर पा रहे थे। फोर जी आता है दो हज़ार नौ के अंदर, जिसकी स्पीड सौ एम बी पी एस से लेकर एक जी बी पी एस की जो इसकी स्पीड बताई गई थी, जो थ्री डी वर्चुअल रियलिटी को पॉसिबल बनाता है। थ्री डी वर्चुअल रियलिटी मतलब आपने अगर गेम खेली हो ना, वो पी प्ले स्टेशन में जिसमें आंखों के ऊपर वो वी आर चढ़ाया जाता है, तो उसको लेकर, या फिर बहुत सारी इमेजेस के अंदर जो थ्री डी वर्चुअल रियलिटी को लेकर आया था। क्लियर, तो ये था। अब यहाँ पर अब फाइव जी आ रहा है। फाइव जी में क्या क्या होंगे, देखिए फाइव जी के अंदर तीन बैंड होंगे, जैसे मैंने कहा लो, मिड, हाई, जिसको जितनी रिक्वायरमेंट है जिस कंपनी को वो उनका यूज़ कर सकते हैं। जैसे टेलीकॉम कंपनीज जो होती हैं जिनको वॉइस से ज़्यादा, जो वॉइस को लेकर ज़्यादा होते हैं ना कि जिनमें सिर्फ वॉइस कॉल ही ज़्यादा चलती हैं, उनमें इतना नेट का हाई डिमांड नहीं होती, हाई स्पीड की डिमांड नहीं हो सकती, तो वो यहाँ पर लो बैंड के लिए यूज़ कर सक, उसका लो बैंड यूज़ कर सकते हैं। सेम जो उद्योग, जो इंडस्ट्रीज़ हैं, उनमें कहीं भी कभी कभी ये लो बैंड मतलब उनके लिए कारगर नहीं होगा, ऑप्टिमल नहीं होगा, तो वो अलग अलग बैंड का यूज़ कर सकते हैं। तो ऐसे किया गया है। और अब यहाँ पर इंटरनेट ऑफ थिंग्स का हम यूज़ कर पाएंगे फाइव जी के अंदर। इंटरनेट ऑफ थिंग्स के मतलब होता है बहुत सारी चीज़ों को हम इंटरनेट से कनेक्ट कर देना। जैसे कि पानी की जो आ, मैंने कहा कि पानी ख़राब हो रहा है, तो पानी ख़राब हो रहा है तो पीने का पानी कहा जा रहा है कि आने वाले टाइम में किल्लत बढ़ने वाली है पीने के पानी को लेकर, तो हर घर में मीटर लगाया जाएगा, वो मीटर जो है वो इंटरनेट से कनेक्ट होगा। अब उन मीटर को अब जांचा जाएगा कहाँ पर पानी वेस्टेज हो रहा है, कहाँ लीकेज हो रही है। तो अब इन सब चीज़ों को हम फाइव जी की टेक्नोलॉजी के थ्रू सबको कनेक्ट कर सकते हैं। इंटरनेट ऑफ थिंग्स का मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं, व्हीकल्स को, घर को, जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है उन सबको हम कनेक्ट कर पाएंगे।
लो बैंड स्पेक्ट्रम, अच्छा low band spectrum, mid band spectrum, high band spectrum, इन तीनों के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए लो बैंड स्पेक्ट्रम में जो स्पीड है वो बताई जा रही है कि हंड्रेड एमबीपीएस तक इसकी स्पीड होने वाली है। हाई मिड में इससे थोड़ी ज़्यादा होगी, लेकिन इसका जो कवरेज क्षेत्र होगा वो लिमिटेड होगा। हाई के अंदर इन सबसे ज़्यादा होगी, जैसे अभी हमने बात की है ट्वेंटी जी बी पी एस जो इसकी स्पीड बताई गई है, और लेकिन इसका जो कवरेज है और सिग्नल सिग्नल भेजने की जो कैपेबिलिटी है वो एक तरीके की लिमिटेड रखी जाने वाली है। तो ये हो गया। अब यूजेज ऑफ 5G, you देखो तीन टाइप से इसका यूज होने वाला है, enhance mobile broadband, mission critical communication and massive IoT, internet of things. जैसे अभी हमने बात की है, मैं ये जो इनहेंस मोबाइल ब्रॉडबैंड है इसको कहा जाता है उन्नत मोबाइल ब्रॉडबैंड। देखिए ब्रॉडबैंड यानी हमारे स्मार्टफोन में तो 5G की टेक्नोलॉजी का यूज होगा ही होगा, साथ ही साथ ही virtual reality, V R, augmented reality, A R, इन जैसी सर्विसेज को भी ये बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ाने वाला है, क्योंकि अब इनके अंदर नेट की स्पीड ज़्यादा हो जाएगी, जिससे लैग कम देखने को मिलेगा। यहाँ पर मिशन क्रिएटिविटी कम्युनिकेशन, देखिए 5G कुछ जो है नई नई चीज़ों को लेकर आने वाला है, जो कंपनीज हैं उनके अंदर रियल मतलब कि जो विश्वसनीयता है उसको बढ़ाएगा। अब वो अवेलेबल होंगी ज़्यादा टाइम के लिए, ज़्यादा जल्दी से अवेलेबल हो जाएंगी, उनके अंदर कम विलंबता यानी कम उनके अंदर लैग देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर जो रिमोट कंट्रोल चीज़ें हैं जैसे कि आ, मेडिकल के अंदर, वाहनों को वाहनों के अंदर, वो चीज़ पॉसिबल हो पाएंगी 5G के through. Massive internet of things, जैसे मैंने कहा 5G की दर मतलब कि इससे हम इंटरनेट ऑफ थिंग्स बहुत अच्छे से यूज़ कर पाएंगे, जिसके अंदर बहुत बड़ी बड़ी चीज़ों को हम आपस में एकदम बढ़िया कनेक्टिविटी के साथ उनको जोड़ पाएंगे, उनके अंदर लैग नहीं होगा, जितने भी एम्बेडेड सेंसर है उनको जोड़ने में ये कारगर साबित होने वाला है 5G। एक तरीके का कहा जाए तो 5G सर्विसेज जो है वो उसको fourth revolution, fourth industrial revolution का दर्जा दिया गया है। यानी जो एटीन सेंचुरी में फर्स्ट इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन हुआ था, 5G ऐसे ही fourth revolution, fourth industrial revolution के नाम से जाना जा रहा है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ों को ये सक्षम बनाने वाला है। अब ये वाली भाई, ये वाली चीज़ मैंने आप लोगों को पहले बता दी है, ठीक है। आईओटी यानी internet of things, cloud, big data, artificial intelligence, machine learning, edge computing के साथ जो 5G है वो चौथी औद्योगिक क्रांति यानी fourth industrial revolution एक महत्वपूर्ण, इसको एक तरीके से इस दृष्टि से ही देखा जा रहा है। वह जो मतलब कहें कि फर्स्ट रिवोल्यूशन कब हुआ था, एटीन्थ, एटीन्थ में हमारा जो था, एटीन्थ सेंचुरी के अंदर फर्स्ट रिवोल्यूशन स्टार्ट हुआ था। अब भारत ने राष्ट्रीय डिजिटल संचार नीति 2018 में 5G के महत्व को प्रकाश डाला था कि भाई कितना इंपॉर्टेंट है, और कहा गया था कि 5G के अंदर जो क्लाउड है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स है, एनालिटिक्स जो चीज़ें हैं इसके अंदर, मशीन लर्निंग है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, तो इतनी सारी चीज़ें हैं इसके अंदर जिससे क्या होगा, बहुत सारे स्टार्टअप को यहाँ पर अवसर मिलेंगे, मौके मिलेंगे, अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी, जिसके चलते वो बहुत सारी चीज़ों को जल्दी से कर पाएंगे, एक तरीके की देश के अंदर डेवलपमेंट जल्दी हो पाएगा। तो इन सब चीज़ों को ध्यान दिया जा रहा है यहाँ पर। अब यहाँ पर देखते हैं कि फाइव जी को लेकर क्या-क्या चुनौतियां आ रही हैं। कम फाइबराइजेशन फुट, मतलब कि बहुत कम फाइबराइजेशन फुटप्रिंट है, <laughs> हिंदी में पढ़ना भी मुश्किल होता है, फाइबराइजेशन। अच्छा, फाइबराइजेशन में मतलब भारत के जो टावर हैं, दूरसंचार के जो टावर हैं, उनको जोड़ने के लिए केवल थर्टी परसेंट ही फाइबराइजेशन किया गया है। अगर फाइव जी की सर्विसेज को अच्छे से यूज़ करना है तो ये संख्या जो है वो डबल करनी होगी। मेक इन इंडिया हार्डवेयर चुनौती, देखिए हमारे देश ने ओ ई एम के कुछ उपकरणों को पाबंदी लगा दिया, बैन कर दिया है। हम हार्डवेयर जो बाहर से मंगाते हैं हमने उनको बंद कर रखा है। अब बंद कर रखा है, उसके उसके पीछे रीज़न, जो मेन रीज़न दिया गया है वो ये है कि यहाँ पर सिक्योरिटी का इशू बताया जा रहा है कि अगर कोई बाहर से हम ऐसा कोई उपकरण मंगा रहे हैं, उनके अंदर कुछ भी उन्होंने ऐसा करके भेज रखा है जो भारत की इंफॉर्मेशन को दूसरे देश में भेज देगा, तो इसके चलते भारत ने कुछ जो इक्विपमेंट है वो बंद कर दिए जो इक्विपमेंट फाइव जी के लिए इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर इसके ले, इसको लेकर भी एक चुनौती सामने आ रही है। खैर इसको हम पूरा कर सकते हैं मेक इन इंडिया के तहत, जहां पर आत्मनिर्भर भारत, आत्मनिर्भर भारत के थ्रू हम यहाँ पर सब्सिडीज़ देकर भारत में ही ऐसे इक्विपमेंट का निर्माण करवाना स्टार्ट कर दें। अच्छा, उच्च स्पेक्ट्रम मूल्य निर्धारण, देखिए भारत में जो स्पेक्ट्रम है, देखिए जितनी भी जो वैल्यू डिवाइड होती है ना, मतलब कि कितने नेट के ऊपर हमें होता है ना, हमारा रिचार्ज कितने पे होता है, रिचार्ज होगा ये कंपनी को कितने में स्पेक्ट्रम मिला और वो स्पेक्ट्रम की वैल्यू कितने में वसूल कर पाएगी, तो ये सारी चीज़ें वहाँ डिपेंड करती हैं। अच्छा, फाइव जी के जो स्पेक्ट्रम है उसका जो निर्धारण होना है, देखिए वो कहा जा रहा है कि भारत में जो स्पेक्ट्रम कंपनी को, ऐसे समझाता हूँ कि कुछ चीज़ें कुछ हिस्सा दिया जाता है कि आप ये सर्विस यूज़ कर लीजिए, ये एक रेंज है, यहाँ से नेट गुजर जाएगा, तो ऐसे स्पेक्ट्रम डिवाइड किए जाते हैं। अब इन स्पेक्ट्रम की बोली लगती है, कंपनीज आती हैं बोली लगाने, बड़ी बड़ी कंपनीज आती हैं टेलीकम्युनिकेशन की, वो कहती हैं ये वाला स्पेक्ट्रम हमें दे दीजिए, फिर कोई थोड़ा छोटा स्पेक्ट्रम ले लेता है, कोई बड़ा स्पेक्ट्रम ले लेता है, एकदम लोकल भाषा में समझा रहा हूँ। तो वहाँ पर क्या होता है कि उनकी वैल्यू, उनको जो रुपया देना होता है वो सरकार को देना होता है। अब भारत में इतना महंगा स्पेक्ट्रम है, बहुत जो एवरेज है, जो पूरे वर्ल्ड में अगर एवरेज निकाला जाए उससे कहीं ज़्यादा गुना महंगा भारत में स्पेक्ट्रम बिक रहा है। अब ऑब्वियसली गुना ज़्यादा महंगा बिकेगा इसके, तो वहाँ पर रेट के ऊपर असर पड़ेगा जो कस्टमर है वहाँ उनके ऊपर। अब यहाँ पर ऑब्वियसली भारत के अंदर कितनी जो दूरसंचार कंपनियां हैं वो पहले ही अपने इकोनॉमिक क्राइसिस से गुजर रही हैं, उनके अंदर ऑलरेडी चीज़ें चल रही हैं, वो उनके लिए नुकसानदायक हो जाएंगे। अब यहाँ पर कहा जा रहा है कि फाइव जी जो फाइव जी टेक्नोलॉजी है उसका जो स्टैंडर्ड है वहाँ पर दो चीज़ें सामने आ रही हैं। देखिए फाइव जी आई एक स्टैंडर्ड है, एक थ्री जी पी पी एक स्टैंडर्ड है, इन दोनों के बीच में संघर्ष चल रहा है, तो उसको एक तरीके से आ, सही करने की ज़रूरत है। हाँ, एफ फाइव जी आई जो है इसका फ़ायदा तो है, लेकिन ये क्या है कि ये कॉस्ट को इम्प्रूव कर देता है। ये 5G जब इंडिया में लागू होगा तो इस कॉस्ट को इम्प्रूव कर देगा, जिससे टेलीकॉम में गड़बड़ हो जाएगी यहाँ पर। क्लियर। आगे की राह क्या हो सकती है? देखिए आगे की राह बड़ी आसान सी है। घरेलू घरेलू 5G उत्पादन को बढ़ावा देना होगा, यानी भारत के अंदर हमें आत्मनिर्भर भारत को ध्यान में रखते हुए 5G के लिए जितने भी हार्डवेयर की जरूरत है उसको प्रोत्साहित करना होगा, उसके लिए सब्सिडी प्रोवाइड करनी होगी। मूल्य निर्धारण युक्तिकरण, अब यहाँ पर ध्यान देना होगा कि जो रैशनलाइज करना होगा हमें जो स्पेक्ट्रम के लिए जो मूल्य है उसका, ताकि इतना हाई ज़्यादा रेट रख देंगे तो वहाँ पर इंप्लीमेंट करने में लोगों को प्रॉब्लम हो जाएगी। क्लियर। अब यहाँ पर ग्रामीण और शहरी के बीच में जो अंतर हो रहा है, तो हम 5G के जो अलग अलग बैंड हैं हम उन बैंड्स का यूज़ कर सकते हैं जो ग्रामीण और शहर के बीच में, जो गांवों और शहरों के बीच में जो इंटरनेट का जो अंतर बढ़ रहा है ना, उसको कम करने के लिए, ठीक है, अलग अलग बैंड से भी आ रहे हैं। तो ये तो था आज की डेट का 5G को लेकर आपके सामने एक वीडियो। उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है, समझ में आई है, तो आप लोग क्या कर सकते हैं, थोड़ा सा थोड़ा सा क्या, एक बार तो लाइक बनता ही है, सब्सक्राइब बनता है, अरे पहले कर रखा है तो दोबारा मत कर देना, वन सब्सक्राइब हो जाएगा। और इस वीडियो से रिलेटेड आप लोगों को पीडीएफ, पीडीएफ कहाँ मिल जाएगी, यहाँ पर आपको लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का, तो जाकर ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आप लोगों को पीडीएफ मिल जाएगी। और फेसबुक ग्रुप का, फेसबुक पेज का, बहुत सारी चीज़ें हैं, आप लोगों को पीडीएफ आसानी से मिल जाएगी, यानी लिखने की जरूरत नहीं है, जितना बताया है वो आपको लिखा लिखा मिलाएगा मिलेगा। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.